हाय गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे कि निफ्टी और सेंसेक्स क्या होता है। हमने अक्सर सुना है कि निफ्टी दो सौ पॉइंट से गिरा, Sensex fell by thousand points. ये हमने सुना तो है, लेकिन इसका मतलब क्या है? अभी जो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि, कि इंडिया में प्राइमरीली दो स्टॉक एक्सचेंजेस है, national stock exchange N S E और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बी एस ई। और इनमें बहुत सारी कंपनीज लिस्टेड होती है। जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में पाँच हज़ार से ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड हैं। तो अगर हम कोई एक पैरामीटर देख रहे हैं जिसके बेसिस पे हम जज कर पाए कि ओवरऑल कंट्री फाइनेंशियली कैसा परफॉर्म कर रही है, तो वो हम कैसे देख पाएंगे, क्योंकि इतनी सारी कंपनीज है। तो ऐसा एक कोई तो पैरामीटर होना चाहिए जो हमें बताए कि जो कंट्री के बिजनेसेस है क्या वो ग्रो कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो कितनी तेज़ी से कर रहे हैं। तो उस पैरामीटर को हम लोग बोलते हैं इंडेक्स। अभी इंडेक्स क्या है इसको समझते हैं। इंडिया में दो पॉपुलर इंडाइसेस है जिसको हम बोलते हैं निफ्टी और सेंसेक्स। निफ्टी जो है वो रिप्रेजेंट करता है एन एस ई की, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की टॉप फिफ्टी कंपनीज को, इसीलिए उसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एन एस ई फिफ्टी की जगह निफ्टी। और जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है उसमें जितनी भी कंपनीज लिस्टेड है उसमें से जो टॉप थर्टी कंपनीज हैं, टॉप थर्टी कंपनीज वो हम कंसिडर करते हैं इन सेंसेक्स। तो सिंपल है, निफ्टी एन एस ई की top fifty companies, Sensex B S E की टॉप थर्टी कंपनीज। तो ओवरऑल जब हम बोलते हैं आज निफ्टी वन परसेंट से अप है, उसका मतलब उसके अंदर जो फिफ्टी कंपनीज है वो एज अ होल बेंचमार्क वो वन परसेंट से राइज किया है। तो ट्रेडिशनली निफ्टी या सेंसेक्स की वैल्यू नहीं बढ़ती, कंपनीज की जो है उनकी मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ती है। बट because Nifty दर्शाता है एन एस ई की टॉप फिफ्टी कंपनीज और सेंसेक्स दर्शाता है बी एस ई की टॉप थर्टी कंपनीज, तो जब वो कंपनीज ग्रो करती हैं तो इंडेक्स का जो होल बेंचमार्क वैल्यू है वो राइज करता है। तो आपके माइंड में शायद ये डाउट आ रहा होगा कि जो भी एन एस ई की टॉप फिफ्टी कंपनीज है वो फिक्स्ड तो नहीं है, ऐसा हो सकता है कि कोई छोटी कंपनी आके बड़ी बन जाए और इसमें से कोई एक कंपनी है जो फेल कर जाए। तो बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। और ये जो इंडेक्स है इसमें जो स्टॉक्स है वो रोटेट करते रहते हैं, यानी निफ्टी में जो है हमेशा एन एस ई के टॉप फिफ्टी कंपनीज ही रहेंगे। अगर कोई कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है तो वो इंडेक्स से बाहर निकल जाता है और नेक्स्ट बिग जो भी कंपनी होगी हाईएस्ट बाय मार्केट कैप वो आ जाती है इन इंडाइसेस के अंदर। तो सिंपली अगर आप निफ्टी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप ऐसा समझ सकते हो कि आप देश के टॉप फिफ्टी कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो, और अगर आप सेंसेक्स में इन्वेस्ट कर रहे हो इसका मतलब आप इंडिया की टॉप थर्टी कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो। अब आप ये सोच रहे होंगे कि निफ्टी और सेंसेक्स क्या इनमें डायरेक्टली पैसे डाले जा सकते हैं, क्या इनमें डायरेक्टली इन्वेस्ट किया जा सकता है? तो इसका जवाब है हाँ। इसको हम बोलते हैं इंडेक्स फंड्स इन्वेस्टिंग। तो जो है आप डायरेक्टली एक इंडेक्स के अंदर अपने पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो आपका nifty index fund होता है या sensex index fund होता है उसमें आप डायरेक्टली पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। और क्योंकि ये कंपनीज रोटेट होती है तो हमेशा जो है आपका पैसा इंडिया के टॉप कंपनीज में ही इन्वेस्टेड रहेगा, भले ही अगर उसमें से कुछ कंपनीज फेल भी कर जाए तो वो उसमें से बाहर निकल जाती है। और इसलिए इन्वेस्टिंग इन इंडेक्स फंड्स बहुत सेंसिबल बन जाता है, स्पेशली अगर आपको स्टॉक मार्केट की नॉलेज नहीं है फिर भी आपको इक्विटी मार्केट्स में इन्वेस्ट करना है। मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा कि इंडेक्स फंड्स क्या होते हैं और आप कैसे उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अभी के लिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और आपको निफ्टी और सेंसेक्स क्या होता है ये क्लियर हो गया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स में बताइए नेक्स्ट वीडियोस आपको कौन से टॉपिक्स पे चाहिए। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसे हिट कीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हम सबको फाइनेंशियल एजुकेशन बांट सके। Thank you so much for watching. Bye.